हे टेक लवर्स आपका स्वागत है मोबल फंडा के एक और नए एपिसोड में जहां आज हम फिर से कुछ हाइपर ओवेश्टू एप्स को अपने साउमी के डिवाइस पे इंस्टॉल करने वाले हैं तो चलिए जानते हैं कि इन एप्स में क्या-क्या चेंजेस देखने को मिले हैं लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपसे मेस ना हो वहीं इस वीडियो के एंड में हमारे Note 13 Pro 5G या Poco X6 5G यूजर्स के लिए एक सप्राइज है तो उसके लिए इस वीडियो को एंड तक देखें वैसे अगर आप एक न्यू HyperOS 2 बेस्ट कंट्रोल सेंटर ट्राइ करना चाते हैं जिसमें कुछ यूनिक फीचर्स के साथ लूक मिले तो उपर काड में एक थीम की वीडियो मिलेगी उसे चेक आउट करना ना भूले अब बात करते हैं आज के HyperOS 2 लेटेस्ट एप्स की जिन में सबसे पहला एप है एप भॉल्ट और इसकी वर्जन हमें 13.44.2 देखने को मिलेगी वहीं इसमें चेंजिस की बात करें तो ज देखने को मिलेंगे पलस और भी कुछ न्यू विजिट्स हैं जिने आप ट्राइ कर सकते हैं लेकिन इन्हें यूज करने के लिए आपको जाना होगा अपने फोन के सेटिंग मेनु पे और फिर नीचे आके एडिसनल सेटिंग उसके बाद यहां पे जो रीजन है इसे टैप करके इसे इंडोनेशिया पे सेलेट करना होगा जिसके बाद ही आप इन विजिट्स को यूज कर पाएंगे नेक्स्ट एप की बात करें तो वह है लेटेस्ट हाइपर ओस लॉंचर और इसकी वर्जन हमें 5.39.40 संथिंग देखने को मिलेगी वहीं इसमें चेंजिस की बात क करें तो सबसे पहला इसमें और थोड़ी स्मूथनेस देखने को मिलेगी as compared to previous update साथ में आपको होम स्क्रीन पे अपने डेक्श्टोप वाल वेपर को बलर करने का option भी देखने को मिल जाएगा एप नमबर 3 है HyperOS Security और इसकी वर्जन हमें 10.7.0 देखने को मिलेगी वहीं इसम आप के अंदर जाते हैं तो यहां पे थोड़ी UI में changes देखने को मिलेगी जैसे यह shortcuts जहां पे हमें अब right side में colorful icons देखने को मिलेगे पलस जो एप lock का feature है उसमें हमें notification को lock करने में और भी options देखने को मिलेगे वैसे जो game turbo है उसमें भी हमें new UI देखने को मिलेगा जिसे आप screen पे देख सकते हैं बाप करें app number 4 की तो वो है MI wallpaper जिसे भी आपको update करना है तब ही जाके आप वो blur वाला feature को access कर पाएंगे फिप्त और लास्ट एप है theme manager जिसकी version हमें 2.7.4.7 देखने को मिलेगी वहीं इसमें changes की बात करें तो first जैसे ही theme app के अंदर जाते हैं और फिर my account तो आप यहाँ पे देखेंगे कि top में हमें एक gradient effect देखने को मिलेगा वहीं second change आप directly theme app से भी wallpaper अपलाई करते time desktop wallpaper को blur कर सकते हैं दोस्तों अब बात करते हैं उस surprise की तो काफी ढूणने के बाद finally अपने note 13 pro 5G के लिए make shape case मिला जिसे मैं पिछले 4 दिनों से use भी कर रहा हूं और जो इसकी in hand feel है वो भी मुझे काफी अच्छी लगी और सबसे अच्छी बात कि ये cover मेरे phone के 360 degree membrane को बीना damage किये आराम से fit हो गया बाकी अगर आप note 13 pro 5G या फिर poco x6 5G के लिए make shape case ढून रहे थे तो आप इसे purchase कर सकते हैं तो फिर ये थी आज की बीडियो उमिद करता हूँ कि आपको ये बीडियो helpful लगी होगी अगर लगी हो तो इस बीडियो को like करें और इसी तरह के बीडियो के लिए चैनल को subscribe करना ना भूलें तो फिर मिलते हैं अगले बीडियो में जै हिंद मिलते हो आपको शल झाल